नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, मैं विवेक पांडे स्वागत करता हूं आपका। आ, प्यारे विद्यार्थियों, आप लोगों की एक बड़ी ज़बरदस्त प्रश्न आ रहे थे मेरे पास लगातार कि सर नेट करने के बाद क्या जॉब मिल जाती है, अगर जॉब मिलती है तो कौन सी नौकरियां हमारे लिए उपयुक्त होती हैं। हम बीएड कर चुके हैं और हम यूजी कर चुके हैं, हम पीजी कर चुके हैं, हम नेट परीक्षा देंगे तो उसके बाद हमारी तुरंत नौकरी लग जाएगी क्या, कौन सी जॉब मिलती है सर, कितनी सैलरी होती है और कौन कौन सी किस किस प्रकार की नौकरियां हमारे पास जो है उपलब्ध हो सकती हैं। तो मैं इन विषयों पर चर्चा करने के लिए आप लोगों के सामने आया हूं। तो आराम से समझिए कि कौन कौन सी जॉब आप लोगों को मिल सकती है नेट क्लियर करने के बाद। पहले तो आप ये समझ लीजिए कि नेट एग्जाम वो विद्यार्थी ही देते हैं जो परास्नातक होते हैं, यानी कि जिसने कम से कम पीजी कंप्लीट कर लिया हो, जिन विद्यार्थियों का पोस्ट ग्रेजुएशन हो चुका है, परास्नातक हो चुका है, और उनका जो संबंधित विषय होगा, जो उनका संबंधित विषय होता है उसी विषय के साथ आप नेट देते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपका विषय हिंदी है तो आप हिंदी विषय के साथ नेट होंगे, आपका विषय अंग्रेजी है तो आप अंग्रेजी विषय के साथ नेट होंगे, अगर आपका भूगोल विषय है तो आप भूगोल के साथ यानी ज्योग्राफी के साथ होंगे, अगर आपका इतिहास विषय है तो इतिहास विषय के साथ आप नेट दे रहे हैं। इसके साथ ही एक आपका आ, समस्या ये आता है कि ये तो हो गया आपका संबंधित विषय, और उसके बाद एक फर्स्ट पेपर नाम की एक चिड़िया को जोड़ दिया गया है। दोनों ही पेपरों की अगर मैं बात करूं तो दोनों में ही 10-10 यूनिट पूछे जाते हैं, 10-10 यूनिट्स जो है वो आपके सिलेबस का हिस्सा होते हैं। अब इसी के आधार पर आपको चुनना होगा कि आप कहां पहुंचते हैं। तो ये रहा पेपर वन और पेपर टू, जो भी आपका संबंधित विषय है उसी विषय से आप नेट होते हैं। अब इसमें एक मजेदार बात जरा सा समझ लीजिए, ये जो संबंधित विषय है, चूंकि मैं आपका हिंदी का अध्यापक हूं तो हिंदी के बारे में ही उदाहरण बना करके आपको समझाता हूं, प्रत्येक विषय पर यह लागू होगा। अब देखिए, आपने कम से कम अपने ग्रेजुएशन के दौरान तीन वर्ष तक जो है इस विषय को पढ़ा होगा। भाई इस विषय को आपने कम से कम कितने वर्ष तक, तीन वर्ष तक पढ़ा होगा, तभी तो आप जो है ग्रेजुएट माने गए, है ना। इस विषय के साथ आप आगे जा रहे हैं, इसका मतलब आपने तीन वर्ष तक जो है इस विषय को पढ़ा है। फिर उसके बाद आपने परास्नातक किया, दो वर्ष आपने इसी विषय को और गहनता से पढ़ा। अब आप इसी विषय को कितने साल तक पढ़ चुके हैं, पांच वर्ष तक पढ़ चुके हैं। अब इसके बाद आपके पास करने के लिए क्या है, तो मेरी एक वीडियो जा करके देख लीजिएगा कि आप पहले बीएड करें कि पहले नेट हो जाएं, क्या पहले करें, वहां से आपको बहुत सारी चीजें कनेक्ट करेंगी। अब मैं यहां पे अपने मुद्दे की बात करता हूं कि नेट के बाद कौन सी नौकरी, कैसी नौकरियां लगती हैं। एक तो देखिए, आपके यहाँ सरकारी अध्यापक बनने के लिए मैं एकदम निचले स्तर से अगर बात करूं तो एक होता है प्राइमरी की नौकरी। प्राइमरी की नौकरी करने के लिए आपको परास्नातक करने की जरूरत नहीं होती है। स्नातक के पश्चात अगर आप बीएड कर लेते हैं तो आप उसके लिए टेट, सीटेट।
और ये सब पात्रता परीक्षाएं, और उसके बाद सुपर टेट जैसी परीक्षा को उत्तीर्ण करने के बाद आप प्राइमरी में यानी वन से लेकर के क्लास फिफ्थ तक के बच्चों को टीच करने के लिए एक अध्यापक बन जाते हैं। और उसके बाद थोड़ा सा ऊपर जाएं तो दो नौकरियां आपको और मिलती हैं, एक नौकरी होती है टीजीटी की और एक नौकरी होती है पीजीटी की। तो मैंने इस पर भी पुराने बीएड और नेट वाले, बीएड वर्सेस नेट वाले वीडियो में बहुत कुछ बता रखा है। तो टीजीटी के लिए भी आपको परास्नातक की जरूरत नहीं पड़ती, इसको कहते हैं ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर। तो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर कौन बनता है? कक्षा नौ और दस यानी क्लास नाइन्थ और टेंथ को पढ़ाने वाला जो टीचर होता है वो होता है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर। इसको क्या करना पड़ता है? तो इसको केवल ग्रेजुएशन करना पड़ता है और बीएड करना पड़ता है। इसके बाद आप अपने जिस भी राज्य से आप संबंधित हो, चाहे आप उत्तर प्रदेश से हो, मध्य प्रदेश से हो, बिहार से हो, अरुणाचल प्रदेश से हो, किसी भी राज्य से आप संबंधित हो, उस राज्य की ट्रेंड ग्रेजुएट टीचिंग की जो एग्जाम्स होते हैं, चाहे आप दिल्ली बोर्ड से हो, है ना, यहाँ पर डी ट्रिपल एस बी के तहत भर्तियां आती हैं, और सीटेट क्वालिफाई करने के बाद आप केवीएस और नवोदय विद्यालयों की भर्तियां आती हैं, टीजीटी और पीजीटी जैसी भर्तियां, उसको आप दे सकते हैं। तो ये तो रहा आपके मुद्दे की बात टीजीटी के लिए। यह नौ और दस, कक्षा नौ और दस यानी क्लास नाइन्थ और टेंथ के अध्यापक बनने के लिए इस परीक्षा में आपको एलिजिबल होना पड़ेगा और एलिजिबिलिटी परास्नातक नहीं है। तो ये तो हो गया बिना परास्नातक किए हुए के लिए। अब ये जो होता है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर पीजीटी, इसके लिए आपको परास्नातक होना पड़ेगा। अब जो संबंधित विषय से आप परास्नातक हैं उसी विषय के कक्षा ग्यारह और बारह यानी क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ के आप एक टीचर बनते हैं जिसको लेक्चरार कहा जाता है। तत्पश्चात जब आप और इससे आगे बढ़ेंगे तो देखिए जो पीजीटी का सिलेबस होता है वो लगभग लगभग नेट के समान आप मान के चलिए, बल्कि पीजीटी का और नेट का स्तर लगभग लगभग एक जैसा मान के चल सकते हैं, उन्नीस बीस जैसा ही है, ज्यादा डिफरेंस नहीं है। टीजीटी तो बहुत थोड़ा सा कम ज्ञान रहेगा तो भी चल जाएगा क्योंकि एक ग्रेजुएट लेवल का एग्जाम होता है। पीजीटी एक परास्नातक स्तर की परीक्षा होती है, इसके लिए पीजी अनिवार्य होता है, नेट के लिए भी पीजी अनिवार्य होता है। तो इसमें एक मजेदार बात यह होती है कि इन दोनों के सिलेबस में काफी समानताएं आप निकाल सकते हैं। नेट वाला विद्यार्थी अपने राज्य से पीजीटी की परीक्षा देता है, चाहे वो नवोदय विद्यालय की हो, चाहे केंद्रीय विद्यालय की हो, आर्मी स्कूल की हो, अथवा उसके राज्य की अपनी अंतर्गत आने वाली परीक्षा हो, वो सब आप दे सकते हैं। तो एक तो नौकरी का रास्ता यहां से क्लियर हो जाता है, लेकिन अगर आप उसमें नेट क्वालिफाई हो जाते हैं परास्नातक होने के बाद, नेट जैसी परीक्षा क्वालिफाई होने के बाद आप स्कूल के अध्यापक नहीं बनते, आप डिग्री कॉलेज के, विश्वविद्यालय के प्रोफेसर साहब बन जाते हैं। सपना होता होगा अपने माता पिता का, आपके अपने ग्रामीण क्षेत्र में अगर आप जाएंगे तो शायद आपके गांव में कोई एक दो बच्चा ही ऐसा होगा जो प्रोफेसर बन गया होगा और अपने नाम के आगे डॉक्टर लगा सकते हैं आप। NET/JRF परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद आप पीएचडी कर सकते हैं। नेट परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद मैं आपको बता दूं भारत सरकार की तरफ से आपको कोई पैसा नहीं मिलता है, लेकिन अगर इसी में आप टॉप सिक्स परसेंट जो बच्चे होते हैं वो जेआरएफ हो जाते हैं, जिसको कहा जाता है जूनियर रिसर्च फेलोशिप। ये आगे चल के एसआरएफ भी होते हैं, जो कि होता है सीनियर रिसर्च फेलोशिप। तो इसमें आपको लगभग पैंतीस हजार रुपए के आसपास आपको सरकार देती है पैसा, जिसको कि आप रिसर्च में लगाते हैं और कोई ना कोई नई चीज कर कर करके आप अपने समाज को, राष्ट्र को गौरवान्वित करने का और नई चीजों को देखने समझने का अवसर प्रदान करते हैं। तो ये होता है नेट परीक्षा करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, उत्तीर्ण हो जाते हैं आप। तो नेट परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद एक चीज तो आप ये कर सकते हैं, जैसा कि मैंने बताया कि आप नेट उत्तीर्ण हो गए हैं, मान लीजिए आपने नेट क्लियर कर लिया, तो उसके बाद एक चीज तो ये हो गई कि आप पीएचडी कर लीजिए। क्या कर लीजिए, पीएचडी कर लीजिए, रिसर्च करिए। और पीएचडी अगर आप नेट और जेआरएफ हैं, नेट या जेआरएफ हैं, और अगर आपने पीएचडी नहीं की तो उसका कोई फायदा नहीं होगा, वो सब बकवास हो गया, किसी काम का नहीं निकला। ये भी जान लीजिए आप, सिंपली बात आप समझ लीजिए। मैं सारे आपके कमेंट्स का आंसर करूंगा, लेकिन पहले मैं अपनी बात रखना चाहता हूं ताकि मैं आप लोगों के बीच में इंटरेक्ट कर पाऊं, चीजों को समझा पाऊं। पेपर वन पेपर टू दोनों के बारे में बता रहा हूं मैं कि जो बच्चे नेट या जेआरएफ क्लियर कर लेते हैं उनको पीएचडी अनिवार्य है, करे ही करें तभी आपको कुछ फायदा होगा। मतलब पीएचडी कर लेते हैं तो आप पीएचडी का मतलब होता है रिसर्च। पहले एमफिल नाम की एक चीज होती थी जिसको बच्चे करते थे, लेकिन अब एमफिल का कोई बहुत महत्व नहीं रह गया है। अब ज्यादातर विश्वविद्यालयों में से तो एमफिल पूरी तरह से समाप्त ही कर दिया गया है, वो समाप्ति की कगार पर है, तो उसका तो अब कोई बहुत ज्यादा मतलब नहीं निकलता। तो आप पीएचडी करें और जब आप रिसर्च कर रहे होंगे तो उस दौरान अगर आप जेआरएफ हैं तो सरकार आपको प्रति माह पैंतीस हजार रुपए ठीक एक तारीख को आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है, ताकि आप रिसर्च में उसका फायदा ले पाएं, है ना। कुछ विषयों के साथ आप आईआईटी में भी ज्वाइन कर सकते हैं और उसके बाद रिसर्च करने के बाद आप किसी भी विश्वविद्यालय में आप एक प्रोफेसर के तौर पर काम कर सकते हैं, एक लेक्चरार के तौर पर किसी भी डिग्री कॉलेज में आप जा सकते हैं, पढ़ा सकते हैं। इसमें दो प्रकार के अवसर मिलते हैं आपको, एक तो प्राइवेट अवसर मिलता है, एक आपको सरकारी अवसर मिलता है। प्राइवेट में क्या, जैसे मान लीजिए तुरंत आपका असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम क्लियर नहीं हुआ, जो कि यूपीपीएससी जिसका एग्जाम कराती है, अगर ये तुरंत तुरंत आपका क्लियर नहीं हुआ है ना, तो फिर आप क्या करेंगे, उसके लिए आप किसी भी प्राइवेट विश्व प्राइवेट जगह पर, प्राइवेट कॉलेजों में संबंधित विषय के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं। इतनी सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, सब जगह सारे कोर्सेज कंडक्ट करवाए जा रहे हैं। आप नेट हो जाते हैं, पीएचडी नहीं भी कर रहे हैं तो भी नेट होने के बाद भी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ तो आपको तुरंत पैसा कमाने का अवसर तो दे ही देती हैं। आप अपने माता पिता पर बोझ नहीं बन सकते। आप उसके बाद चाहें तो किसी न किसी प्राइवेट जगह पर आप काम कर सकते हैं। चाहे तो आप नेट हो चुके हैं, चूंकि आपके अपने विषय में अच्छा खासा ज्ञान हो चुका है, तो आप किसी कोचिंग संस्था में पढ़ा सकते हैं, किसी एड टेक कंपनी के साथ आप एसोसिएट हो सकते हैं पढ़ाने के लिए, ठीक ठाक आपको पैकेज भी मिल जाता है। उसके आधार पर आप थोड़ा बहुत धन उगाही कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई को आगे सुचारू रूप से जारी भी रख सकते हैं। मैं आगे आने वाले एक वीडियो में बताऊंगा कि क्या पीएचडी में रेगुलर होना अनिवार्य है या फिर रेगुलर पीएचडी ना करके आप जो है जो जिसको आप कहते हैं डिस्टेंस लर्निंग एजुकेशन, उसके तहत भी क्या आप पीएचडी कर सकते हैं क्या? मतलब एक होता है private PhD, private in the means यहां पर कहने का मतलब यह है कि आप ये कह सकते हैं कि जिसमें सैटरडे संडे केवल जाना होता है, बाकी दिन आप गायब रह सकते हैं, आप अपना काम कर सकते हैं। ज्यादातर कामकाजी लोग जो है डिस्टेंस वाले पीएचडी को ही प्रेफर करते हैं। पीएचडी आप किसी भी जगह से कर लीजिए, लेकिन सरकारी कॉलेज से अगर आप करते हैं तो आपका पैसा कम लगेगा और आपको चीजें ज्यादातर सीखने को मिल जाती हैं। पीएचडी क्या है उस पर मैं एक अलग वीडियो लेके आऊंगा, वो एक अलग बहस है। अभी मैं चूंकि नौकरी की बात कर रहा हूं तो पीएचडी करने के बाद आप किसी भी प्राइवेट या सरकारी यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई कर सकते हैं एज अ असिस्टेंट प्रोफेसर, या फिर आप किसी प्राइवेट कोचिंग संस्थान के साथ जुड़ करके कुछ पैसा कमा सकते हैं, जिससे कि आप चूंकि जब स्नातक परास्नातक करने के बाद एक सामान्य फैमिली से, जैसे मैं भी बिलोंग करता हूं, तो मैं भी इस चीज़ को समझता हूं। मैं अपने स्नातक स्तर से ही पढ़ाना शुरू कर दिया था चीज़ों को, और मैं खुद ही अपने आप ही पैसा कमा करके जो भी मेरे पास आता था उसके उसी की बदौलत मैंने विद्या अर्जन किया है। तो जो सामान्य परिवार के हमारे प्यारे भाई बहन हैं उनके लिए मैं इस बात को पूरी तरह से समझ पाता हूं कि आपको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो ये चीज़ आप एक कर सकते हैं, उससे आप आगे बढ़ सकते हैं। बहुत सारे ऐसे यूनिवर्सिटीज़ जो होती हैं, जैसे अजीम प्रेमजी विश्वविद्यालय है, वो क्या करते हैं, कुछ ऐसे ऐसे जो प्रोजेक्ट्स निकालते हैं जो नेट क्वालिफाइड स्टूडेंट्स के लिए कुछ प्रोजेक्ट्स होते हैं छह महीने के, साल भर के, उसके बदले में जैसे छह महीने का आपको तीन लाख रुपए, दो लाख रुपए या पांच लाख रुपए, ऐसा कुछ वो एक, एक नंबर रख देते हैं एक अमाउंट का, और उसको प्रोजेक्ट को आपको दे देंगे, आप उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करते रहिए। इस तरह भी आपको कुछ पैसे अर्न हो जाएंगे और आप अपनी पढ़ाई भी आगे सुचारू रूप से ले जा सकते हैं, ठीक है ना। तो ये कुछ ऐसी चीजें मैंने आपको बताई जिसके माध्यम से आप आगे बढ़ सकते हैं। और जेआरएफ करने कर रहे हैं अगर आप मान लीजिए उसके पहले किसी सरकारी नौकरी में हैं, जैसे मान लीजिए आप ग्रुप सी या ग्रुप डी की कोई नौकरी कर रहे हैं, कोई भी नौकरी कर रहे हैं, तो आप अगर ऐसा सोचते होंगे कि मुझे अपनी नौकरी का भी धन मिलेगा और जेआरएफ होने के बाद कुछ नहीं मिलता है, जेआरएफ होने के बाद अगर आप पीएचडी के लिए एनरोल होते हैं विश्वविद्यालय में तो ही आपको पैसा मिलता है। तो ये दोनों चीजें पहले तो आप समझ लीजिए कि अगर आप, और आपको दोनों जगह से पैसा नहीं मिलेगा, या तो आप सरकारी नौकरी का पैसा उठाइए या तो आप पीएचडी का पैसा उठाइए। सरकार बहुत चालाक है इस मामले में, आपको दोनों जगह से फायदा नहीं मिल सकता, दोनों हाथों में लड्डू तो नहीं मिलने वाला है। तो इस चीज को समझ लीजिए बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। तो जॉब मिलने के ये सारे चांसेस मैंने आपको बता दिए, बहुत सारे तरीके हैं। नेट करने के बाद आपको बहुत सारे अवसर मिलते हैं विश्वविद्यालयों में, डिग्री कॉलेजों में, प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स में, जहां पर इसकी आवश्यकता होती है। कुछ विषय तो ऐसे हैं जैसे आपका कॉमर्स हो गया, इंग्लिश हो गया और आपका मैनेजमेंट हो गया, कुछ तो ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिनके माध्यम से आपको प्राइवेट नौकरियों की बहार सी होती है, इसके इसमें आप बहुत आगे तक जा सकते हैं। लेकिन जो हमारे हिंदी के विद्यार्थी हैं, संस्कृत के विद्यार्थी हैं, पॉलिटिकल साइंस के विद्यार्थी हैं, इन विद्यार्थियों के लिए प्राइवेट इंडस्ट्री में चाहे आप कोचिंग संस्था से जुड़ सकते हैं, किसी एडटेक कंपनी के साथ एसोसिएट हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, या फिर आप किसी ना किसी प्रोजेक्ट में जुड़ सकते हैं। और इतना होने के बाद आपको मैं बता दूं, जो आर्मी स्कूल्स होते हैं वो एडहॉक के तौर पर, या फिर जो आपके केवीएस इंस्टीट्यूट्स होते हैं, केवीएस के थ्रू जो वैकेंसी निकलती है जिसमें आपके आ, क्या कहते हैं माध्यम विद्यालयों में आपको भर्ती मिलती है, उसमें आप एडहॉक के तौर पर अपने ही जगह पर जहां आप रहते हैं, अगर आप आगरा से हैं तो आगरा में, इलाहाबाद से हैं तो इलाहाबाद से, अगर आप बनारस से हैं तो बनारस से, लखनऊ से हैं तो लखनऊ में, दिल्ली से हैं तो दिल्ली में, हर जगह एडहॉक पर कुछ टीचर रखे जाते हैं, तो उसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं नेट होने के बाद, वो भी आपके लिए कारगर होता है। आप कुछ पैसे भी कमा सकते हैं और अपनी पढ़ाई को आगे सुचारू रूप से जारी भी रख सकते हैं। और किसी विश्वविद्यालय में भी एडहॉक पर अगर आप नेट हो गए हैं, पीएचडी कर रहे हैं, तो विश्वविद्यालयों में भी जो है आपके एडहॉक के तौर पर जो है कुछ लोग रखे जाते हैं, तो वहां भी आप एसोसिएट होकर के कुछ धन भी प्राप्त कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई को आगे ले जा सकते हैं। वैसे जो सबसे सिक्योर्ड जॉब होती है वो होती है assistant professor, professor, associate professor, professor की। तो इसके लिए आपको असिस्टेंट प्रोफेसर नाम की एक भर्ती आती है जो कि यूपीपीएससी इसका एग्जाम कराता है, जो उच्च शिक्षा निदेशालय के तहत इसकी भर्तियां निकलती हैं उच्च शिक्षा के तहत। तो इसमें आप फॉर्म भर के अप्लाई करके इस परीक्षा को क्वालिफाई कर सकते हैं। इसमें वही बच्चे ज्यादातर क्वालिफाई करते हैं जो ऑलरेडी जेआरएफ होते हैं या अच्छे विद्यार्थी होते हैं या नेट होते हैं। बिना नेट के तो आप अप्लाई भी नहीं कर सकते। तो जो विद्यार्थी अच्छे से अपने नेट के दौरान या पढ़ाई के दौरान अच्छे से चीज़ों को स्पष्ट नहीं कर पाए हैं, उनका कंटेंट ही क्लियर नहीं है, वो कमजोर हैं अपने कंटेंट में, तो वो तो जाहिर सी बात है पीछे रह जाएंगे। अपने स्नातक के दौरान, परास्नातक के दौरान विद्यार्थी बहुत बड़ी गलती करता है कि आजकल का जो दौर है उसमें विद्यार्थी जब बीए करने के लिए एनरोल करता है ना, तो उसी टाइम से वो अपने मन में एक मिथ तैयार कर लेता है कि अरे यार ये तो छोटी छोटी चीजें हैं, एग्जाम के पहले कुछ भी रट्टा मार के चले जाएंगे, कुछ भी लिख के चले आएंगे और हमारा काम हो जाएगा। नहीं, ये आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी भूल है, आपको ये बर्बाद कर देगी, आगे नहीं बढ़ने पाएगी। ये सब बंद कर दो भैया, बर्बाद हो जाओगे, अभी से बंद कर दो इसको। आप अगर एक किसी विश्वविद्यालय में, पहली लड़ाई तो आपकी होती है कि अगर आप ग्रेजुएशन करने जा रहे हैं तो किसी अच्छी यूनिवर्सिटी का चुनाव करिए, जिसके लिए आजकल सीयूईटी का एग्जाम लिया जाने लग गया है। कोरोना के बाद ये नियम थोड़ा सा बदला और जो डायरेक्ट एडमिशन या यूनिवर्सिटी अपना अलग अलग फॉर्म निकालती थी, एक बच्चे को कितनी दिक्कत होती थी अलग अलग फॉर्म भर के एग्जाम देने में, तो ये सारी चीजों को ठीक किया गया। आपने परास्नातक के दौरान विद्यार्थी जो इधर उधर से नकलिया के या फिर कैसे भी रट्टाफिकेशन करके आपने अगर एग्जाम दिया हुआ है तो आपको कमजोर तो बना ही चुका है, और ये कमजोरी आपका पीछा आपके इस जन्म में नहीं छोड़ती, ये आपके लिए काल बन के आपके सापेक्ष खड़ी हो जाती है। इसलिए बात बात बता दूं, अगर आपने ऐसी गलती किया भी है तो आप आगे बढ़ रहे हैं, एक साल लग करके पढ़ लीजिए। जो विद्यार्थी पांच वर्ष मेहनत किया उसको आपको एक साल में आप कवर करना पड़ेगा। अपनी उम्र का जो है समय का बहुत लिहाज रखिए, क्योंकि अगर आपने समय बर्बाद कर दिया, समय चला गया तो सब कुछ चला गया। जीवन में समय और उत्साह जो आपका ये जो समय है इसको अगर आपने खराब कर दिया तो सब कुछ बर्बाद हो जाता है। इसलिए जरूर ध्यान रखिएगा, इस टाइम को यूटिलाइज करते रहिएगा। अब मैं आपके प्रश्न ले लेता हूं। सभी को शुभ संध्या। एजुकेशन की तैयारी करवाई जाएगी, टीचर्स आएंगे। पेपर वन में क्या बताना है आपको, पेपर वन में जो भी जानना चाहते हैं पूछिए, है ना।
नेट के लिए सीटेट का कोई रोल नहीं होता है, नेट से सीटेट का कोई लेना देना नहीं है। सीटेट एक अलग चीज है, मैंने बताया ना, आपके राज्यों में इसकी परीक्षा होती है अलग अलग राज्यों में। जैसे अगर मैं उत्तर प्रदेश राज्य की बात करूं तो वहां पर यूपी टेट नाम की एक परीक्षा होती है और केंद्रीय स्तर पर सीटीईटी की परीक्षा होती है, तो उसमें इसका कोई लेना देना नहीं है। नेट एक अलग चीज है जिसको नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए के द्वारा प्रस्तावित किया जाता है और ये उच्च शिक्षा के लिए एक पात्रता परीक्षा मात्र होती है। मैं आपको बता दूं, जैसे आप टेट और सीटेट की परीक्षा देते हैं, है कॉमन टेस्ट एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है जो, हाँ, उसी सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है जो, उसको आप देते हैं किस लिए? केंद्रीय स्तर की एक पात्रता परीक्षा है विद्यालयों में अध्यापक बनने के लिए। उसी तरह यह असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए एक पात्रता परीक्षा मात्र समझिए इसको, इससे ज्यादा नहीं। ये सबसे बड़ा परीक्षा, सबसे बड़ी एग्जामिनेशन होता है, सबसे बड़ा एग्जाम होता है, इससे बड़ा कोई एग्जाम भारतवर्ष में होता नहीं है हायर एजुकेशन में, ठीक है। और प्रश्न क्या है आपके, पूछिए, मैं आंसर कर देता हूं। हिंदी की संपूर्ण तैयारी करवाई जाएगी अनूप मेरे भाई, मैं ही आपको हिंदी पढ़ाऊंगा पेपर टू के तौर पर, मैं पूरा पूरा संपूर्ण आपको सारी जानकारी दूंगा। आपके नेट के लिए कंप्लीटली जो पूरा कोर्स है वो मेरे द्वारा कवर कराया जाएगा। सात बजे आपकी क्लास चलती है प्रतिदिन, तो उसको जरूर ज्वाइन करिएगा। और जो भी प्रश्न हो जरूर पूछिए, तुरंत पूछिए। आ, कह रही हैं आरती जी कि आ, जो है आप एमए हैं साइकोलॉजी से और एजुकेशन एमएड हूं, तो दोनों में कोई एक पेपर स्टार्ट करवाइए प्लीज़। अच्छा, तो इसके लिए देखिए मैं आपको बता दूं, आपके लिए एजुकेशन के विषय के लिए जो आ, आपके अध्यापिका आएंगी या अध्यापक आएंगे तो वो आपको क्लियर कराएंगे चीज़ें आगे के लिए। तो अभी मैं इसकी कोई गारंटी नहीं दे सकता, लेकिन हम लोग यहाँ जो जो विषय स्टार्ट होंगे वो सारी चीज़ों का फायदा आपको जरूर मिलेगा। चलिए आज के लिए इतना ही। हाँ, कौन सा सब्जेक्ट आता है, देखिए पूरे दस यूनिट होते हैं जिसमें आपका मैथ्स है, डीआई है, रीजनिंग है, रिसर्च एप्टीट्यूड है, एप्टीट्यूड है, कम्युनिकेशन है, आईसीटी है, ये सारी चीजें उसमें पूछी जाती हैं। एक संप्रेषण पूछा जाता है, पूरा पैराग्राफ होता है हिंदी का और एक इंग्लिश का, उससे आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कृपया प्रीवियस ईयर पेपर उठा करके जरूर देखिए ताकि आप समझ पाएंगे कि वास्तव में प्रश्न पत्र क्या है, इसकी तैयारी कैसे की जानी चाहिए। फिर मैं इस पर एक नई चीज लेकर के आऊंगा। इंपॉर्टेंट बुक का मैंने एक वीडियो बनाया हुआ था, पिछले सारे वीडियो इस चैनल पर जितने मैंने बना रखे हैं सारे आप जाकर के देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मैं प्रतिदिन ऐसे वीडियो लेकर के आता हूं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा। मैं विवेक पांडे सलाम करता हूं आपको। आप लोग सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और इसी प्रकार आप अपने देश का, समाज का नाम रोशन करिए, अपने माता पिता का नाम रोशन करिए। जय हिंद, जय हिंदी, जय भारत। नमस्कार। खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। अपना जो भी प्रश्न होगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं सबका कमेंट पढ़ता हूं, जरूर रिप्लाई करूंगा।